हेलो फ्रेंड, मैं जिया आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Open4Profit में। और दोस्तों आज के स्पेशल शो के अंदर, यानी कि संडे का ये स्पेशल शो है, स्पेसिफिकली ऑन crypto के ऊपर है। और इस शो के अंदर यानी कि द Z-Crypto Show, यहाँ पे आप ही के जो सवाल हैं और जो जो आप लोग ने मैसेज किए हैं ट्विटर के ऊपर, कि जैसे मैंने एक सवाल किया था आपसे, पूछा था आपसे कि ऑल्ट कॉइन्स कौन से आपको लगता है जो फरवरी 2021 के अंदर धमाल मचा सकते हैं, तो आपको जो लगता है आप मैसेज कर सकते हैं। तो बहुत सारे लोगों ने यहाँ पे मैसेज किया, इनफैक्ट 200 से ज़्यादा यहाँ पे मैसेज आए हैं। और मैंने आप लोग से कहा था कि उन्हीं कॉइन्स को हम स्टडी करेंगे, कोशिश करेंगे पूरा महीना उसी के अंदर ट्रेड करें और आपको बता सकें बाई टेक्निकल एनालिसिस कि कितना सही हो सकता है कि नहीं हो सकता है उस कॉइन के अंदर और उसकी पोजीशन क्या है करंटली। तो आप में से जिन लोगों ने कमेंट नहीं किया था उसके अंदर, तो उनके लिए भी ये वीडियो जो होगी वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। वीडियो भले लंबी होगी क्योंकि ये आज का जो इवनिंग शो है, संडे का काफ़ी स्पेशल शो है, लंबी होती है, हो सकती है, so I don't care for that. लेकिन कोशिश करूँगा जितने जो क्वेश्चंस है उसको कवर करूँ, सारी एनालिसिस आपको समझा सकूँ और इस वीडियो से बाकी लोगों को भी मदद मिलेगी कि कौन से बढ़िया कॉइन हो सकते हैं फरवरी के अंदर जो अच्छा खासा धमाल दिखा सकते हैं। तो इस सेशन को आगे बढ़ाऊँ उससे पहले ये कहूँगा कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक ठोक दीजिए, चार पाँच हज़ार लाइक ज़रूर ठोकिए ताकि ऐसे इंपॉर्टेंट जो शो हैं, इवनिंग शो जो होते हैं वो आप लोगों के साथ मैं शेयर कर सकूं। और अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि जो भी इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन होती हैं वो आप लोग से मिस ना हो। और अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर करना। तो ज़्यादा वक्त नहीं लेंगे, फटाफट स्टार्ट करते हैं सेशन को। उससे पहले बात करेंगे, थोड़ा सा मार्केट की एक एनालिसिस ले लेते हैं, बिटकॉइन और बीटीसी का एनालिसिस लेते हैं, क्योंकि बीटीसी का जो प्राइस है वापस से 39,000 के नीचे आ गया है। So let us start first with coin market cap. और यहाँ पे मार्केट कैप अच्छी खासी बढ़ी हुई है, 1.182, यानी लमसम कह सकते हैं कि 1.2 के आसपास, ट्रिलियन के आसपास मार्केट कैप अच्छी खासी बढ़ी हुई है। बीटीसी की जो डोमिनेंस है 61.1% के आसपास है, ठीक ठाक है, कोई ख़राबी नहीं है इसके अंदर। और बाकी चार्ट्स के अंदर हम देखते हैं ओवरऑल प्राइस प्राइस देखते हैं तो बीटीसी की जो प्राइस है 39,000 है, उससे नीचे थोड़ी सी आई थी। इथीरियम जो है वापस से 1760 या 1780 के आसपास गया था, वहाँ से वापस से लुढ़क के 1624 के आसपास ये वर्क कर रहा है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें अब हम सीधा चार्ट्स के ऊपर देखेंगे। सबसे पहले हम क्या करते हैं, बीटीसी का चार्ट यहाँ पे ओपन किया हुआ है, बीटीसी के बारे में देख लेते हैं कि एग्जैक्टली क्या हो रहा है। और ये 4 आवर का मैंने चार्ट ओपन करके रखा है और इसको मैं वन डे के अंदर देखता हूँ राइट now. ओके, अब देखिए यहाँ पे जो पहले भी एक अटकलें लगी थी कि बीटीसी का जो प्राइस है काफ़ी अच्छा खासा ऊपर जा रहा है और यहाँ पे इसने ये बेस बनाया है। मैं आपको बहुत शॉर्ट में बताऊंगा, ये इसने टॉप बनाया है, इसकी एवरेज निकालते हैं, यहाँ पे निकालते हैं और उसके बाद से हम प्राइस को इसी हिसाब से देखते हैं, पहला टॉप, दूसरा टॉप यहाँ पे। तो बहुत ज़्यादा जो अटकलें यहाँ पे ये लगाई गई थी कि राइट now जो बीटीसी का जो प्राइस है ऐसा ना हो कि वापस से 41 के आसपास आए या 40 800 के आसपास आए और वहाँ पे एक और टॉप बना के नीचे ना आ जाए। तो चीज़ें अभी वहाँ पे इसी हिसाब से है, एक रेड कैंडल बना है, डेली कैंडल बना है और right now it's very important कि बीटीसी का जो प्राइस है वो ब्रेक कर दे। तो आप में से जो लोग सोच रहे हैं बीटीसी के अंदर एंट्री लेना, तो हमेशा से जो बार बार मैं यही कहता हूँ कि जब तक बीटीसी का प्राइस 41 42 के ऊपर उसकी एक डेली क्लोजिंग कंप्लीट नहीं होती है। ये मैंने बहुत बार बोला है कि डेली जो क्लोजिंग है कैंडल की, ठीक है, ऐसा नहीं कि ऊपर जाएगा 41 के आसपास ऊपर जाएगा और फिर नीचे आ जाएगा, नहीं, उसकी जो क्लोजिंग है that should be above 41। जो प्रीवियस जो हाई है, कह सकते हैं कि लमसम 42 है, तो हम वेट करेंगे यहाँ पे इसका 41 500 का वेट करेंगे, क्योंकि वहाँ पे दो बार हिट हुआ था। तो इसके ऊपर क्लोजिंग होना बहुत इंपॉर्टेंट है। जब तक क्लोजिंग ऊपर नहीं होती है तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि you have to go step by step. Okay, अभी ऐसा नहीं कि यहाँ पे 38 पे आ गया आपने लॉन्ग की एंट्री ले ली, वो बहुत नुकसान वाली चीज़ हो सकती है। Okay, so we have to wait कि यहाँ से क्या होता है। अगर ये रेजिस्टेंस को ब्रेक करता है then only you have to go for a long, और अगर इसको ब्रेक करता है 42 के ऊपर तो आप आसानी से जो टारगेट पकड़ सकते हैं वो हो सकता है मेरे हिसाब से 48 के आसपास हो सकता है, क्योंकि अगर 50,000 का टारगेट बाकी लोगों ने मायने बिठाया है तो 48 के आसपास झोली खाली होने वाली है, तो वहाँ से प्राइस नीचे आ सकता है। तो ये एक सिनेरियो आप बैठा लो अपने दिमाग में, 42 के ऊपर आएगा then you should go for a long for a target of 48,000। Okay, और अगर 450 के ऊपर जाता है then also things are little bit risky, फिर हमें वेट करना पड़ेगा क्योंकि बहुत सारे लोग उस समय सेलिंग कर सकते हैं। ओके, आप सपोज कीजिए कि यहाँ से जो है पोजीशन हिट करके नीचे की तरफ आ रहा है। ओके, तो यहाँ से अगर प्राइस नीचे आता है, ओके, और ये अगर डबल टॉप बनता है तो आपको क्या करना है, you have to wait for 30,000। जब तक 30,000 के आसपास तक नहीं आता या उसको नीचे ब्रेक नहीं करता है तो यहाँ पे एक डबल टॉप नहीं होगा। अगर यहाँ तक ब्रेक कर देता है इस लाइन को, 30,000 के नीचे आता है तो डबल टॉप जो होगा वो सही गिनाएगा, उसका प्राइस नीचे जा सकता है। क्योंकि ऐसा नहीं कि कुछ लोग कह रहे हैं कि यहाँ से प्राइस बहुत अच्छा अच्छा खासा जा सकता है, मैं भी बोल रहा हूँ जाएगा, बट लेवल बाय लेवल जाएगा, ठीक है। इसका मतलब ये नहीं कि अभी मैंने लॉन्ग कर दी, लॉन्ग करनी है, बट अगर वो लेवल पे जाएगा तो हमारी थिंकिंग जो जाएगी 48 पे जाएगी। अगर 48 को क्रॉस करता है, 52 के उस ऊपर जाता है तो हमारी थिंकिंग जाएगी 70 के आसपास जाएगी। तो we have to go step by step. और हमेशा से जो एक बात मैं कहता हूँ आपको कि अगर एक बेयर मार्केट में आना है, ठीक है, तो बीटीसी के प्राइस को एटलीस्ट 97,000 के आसपास टच करना पड़ेगा। तो लॉन्गर टर्म 97,000 के आसपास इस साल के अंदर जाना चाहिए। और दूसरी चीज़ जो आ, मैंने एनालिसिस देखी है, ऑनलाइन भी देखी है, बाकी जो एक्सपर्ट्स उनके पास मैंने सुनी है, तो सबका ये मानना है कि अगर 42, जो मैं कह सकता हूँ कि 8 जनवरी से चल रहा है, लमसम कह सकता हूँ कि एक महीने का वक्त होने आया है, तो अभी तक उसने 42 के लेवल को वापस से टेस्ट नहीं किया है। ओके, तो अगर 42 को ब्रेक करता है तो अच्छी खासी रैली ऊपर जा सकती है, ठीक है। तो ये था एक शॉर्ट में बीटीसी के ऊपर। और दूसरी चीज़ मैं यहाँ पे ये कहना चाहूँगा कि अगर आप प्रॉफिट कमाना चाहते हैं तो इट्स नॉट इंपॉर्टेंट कि आप सिर्फ बीटीसी को पकड़ो। बीटीसी को अपनी जो रैली दिखानी थी वो ऑलरेडी दिखा दी है। ये कहाँ से दिखाई? 12,000 से उसकी रैली गई है, 42,000 तक रैली गई है, ठीक है। तो उसने अच्छी खासी रैली दिखा दी है, अब थोड़ा सा वो रेस्ट मोड में है। और अगर 30,000 को नीचे तोड़ता है तो मेरे हिसाब से अगर बाई लक चांस हुआ, जिस तरह से 42 को नहीं तोड़ पा रहा है, उसी तरह से अगर ये 28,000 को तोड़ देता है तो आप और हम लकी हो सकते हैं कि 20-22 के आसपास हमें चांस मिल जाए, ठीक है। लेकिन उससे नीचे जाना मुझे नहीं लगता है।
क्योंकि अभी तक जितनी भी साइकिल चली है वहाँ पे इतना बड़ा करेक्शन नहीं हुआ है, बड़े से बड़ा जो करेक्शन हुआ है उस हिसाब से भी हम कैलकुलेट करेंगे तो 20-22 के आसपास मेरे हिसाब से हो सकता है, अगर ये डबल बॉटम, अगर ये डबल टॉप होता है तो, नहीं तो ऊपर का सिनेरियो ऊपर की तरफ है, ठीक है। तो इसको छोड़ के ऑल्ट कॉइन के अंदर भी हम अच्छा खासा प्रॉफिट कमा सकते हैं। इट्स नॉट लाइक दैट कि बीटीसी सब कुछ है, ओके। तो ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा, ऑलरेडी नौ मिनट हो चुके हैं इस पे ऊपर। अब फटाफट हम बात करते हैं इथेरियम की बात करते हैं कि इथेरियम में एक्जैक्टली क्या करना है। और उसके साथ आज मैंने दो तीन कॉल दिए थे आप लोग को, एक सी के बी का दिया था कॉल मैंने, ओके, और कि इसको हम उम्मीद कर सकते हैं। मैं चार्ट ओपन करता हूँ आपके सामने कि इसका ये डेली का मैंने चार्ट ओपन किया है। Let me open for four hour chart. ये कोशिश कर रहा है 19 के जो लेवल है उसको ब्रेक करने के लिए, जो एक्ट कर रहा है रेजिस्टेंस, और जब से ये नीचे गया है एक साइडवेज में चल रहा है और कोशिश हो रही है इसके अंदर धीरे धीरे एक्यूमुलेशन की। आप देख सकते हैं ये एक हायर लोस बनाते हुए जा रहा है, ठीक है। तो कभी भी इस कॉइन के अंदर अचानक से एक ऊपर की तरफ रैली आ सकती है। मैंने जो अपना एक टारगेट पकड़ा है वो 25 का इस पर एक टारगेट पकड़ा हुआ है कि वहाँ तक ये जा सकता है। तो इस कॉइन के ऊपर आप नज़र रखना। आ, उसके साथ एक और जो मैंने कॉल आप लोग के साथ आज शेयर किया था, आ, उसने भी काफ़ी अच्छा खासा एक परफॉर्मेंस तो दिखाई है, बट let me सी अभी उसकी स्टेटस क्या है कि आप उसके अंदर एंट्री ले सकते हैं कि नहीं ले, ले सकते हैं, ओके। आ, जो कॉइन मैंने आपको बताया था ये था वाया था, ट्विटर के ऊपर भी मैंने आप लोग के साथ शेयर किया था। तो वापस से कहूँगा कि आप में से जो लोग वीडियो देख रहे हैं अगर ट्विटर पे फॉलो नहीं कर रहे हैं तो प्लीज़ ट्विटर पे भी फॉलो कर लीजिए, टेलीग्राम पे भी फॉलो कीजिए, लिंक्स वगैरह सब डिस्क्रिप्शन के अंदर दी गई है, क्योंकि कभी जो कॉल्स होते हैं वो टेलीग्राम पे ना आके ट्विटर पे आ जाते हैं, ठीक है। तो कोई भी कॉल आपसे मिस ना हो तो please follow me on all these handles, okay. और वापस ये कहूँगा कि कमेंट के अंदर स्कैमर्स आप लोग को मिलेंगे, अभी जो वीडियो है इसकी कमेंट के अंदर वो लोग आप लोग को बोलेंगे व्हाट्सएप पे कॉन्टैक्ट करो, यहाँ करो वहाँ करो, ठीक है। तो कुछ कॉन्टैक्ट करने की ज़रूरत नहीं है, सीधा उन लोग को ब्लॉक कर देने का, ठीक है। Those are scammers impersonating my name, DP picture etcetera, और आपसे बात करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। आपसे पासवर्ड पैसा ऐसा मांगेंगे तो कुछ फालतू चीज़ करने की जरूरत नहीं है, जस्ट ब्लॉक देम, ओके। तो यहाँ पे बात करते हैं वाई बी टी सी की बात करते हैं कि क्या हो सकता है। इसने ऑलरेडी अच्छा खासा परफॉर्मेंस दिया है, 1680 के आसपास गया है और मैं यहाँ से उम्मीद कर रहा हूँ कि 1800 से ऊपर मैं इसका टारगेट उम्मीद कर रहा हूँ। तो इस कॉइन के ऊपर आप नज़र रखना, ओके। तो ये हमारा ट्वीट था कि altcoins you think will rock in Feb 2021, comment and will T A and trade only these coins full month, okay. तो आप लोग के बहुत सारे यहाँ पे रिप्लाईज आए, तो जिसने सबसे पहले क्वेश्चन पूछा उस हिसाब से हम जाते हैं, और अगर जो कॉइन आपने बताया है किसी और ने भी उसी बारे में पूछा है तो हम उसको स्किप करके आगे जाएंगे, ओके। बहुत सारे कॉइन्स है तो फटाफट हम कोशिश करेंगे, ठीक है। एकदम डीप एनालिसिस नहीं जाएंगे वरना जो वीडियो है पाँच छः घंटे का हो जाएगा। तो फटाफट कॉइन लेंगे और उसके बाद मैं व्यू बता दूंगा क्या हो सकता है, ओके। क्वेश्चन से इतना है कि स्क्रॉल करने में भी टाइम लग रहा है, ओके। सबसे पहले यहाँ पे हम लेते हैं अभिलाष खुशावा का, उन्होंने पूछा है बी एन बी कॉइन और डॉज कॉइन बेस्ट हो सकते हैं, या उन्होंने कहा है कि ये बेस्ट हो सकता है। देखिए बीएनबी की मैं बात करता हूँ तो बीएनबी काफ़ी अच्छा कॉइन है और लगभग सत्तर के ऊपर इसने मारा है छलांग और अच्छी खासी इसमें प्रॉफिट दे रहा है। और मैंने खुद पर्सनली बीएनबी कॉइन को होल्ड करके रखा है और मेरे पास कम से कम कह सकता हूँ कि पंद्रह या अठारह के रेट के हिसाब से पड़ा हुआ है और मैं उसको अभी भी नहीं निकाल रहा हूँ क्योंकि मैं उसको होल्ड करके रख रहा हूँ, क्योंकि बीएनबी जो है बाइनेंस एक्सचेंज का मेन कॉइन है, ठीक है। तो ये जो कॉइन है इसको होल्ड करके रखिए क्योंकि जब तक बाइनेंस है तो ये जो कॉइन है ऊपर चलता रहेगा और मेरे हिसाब से ये हम बहुत जल्दी इसको सौ के ऊपर भी देखेंगे, ओके। तो अगर सत्तर से वापस से पचास भी आ जाता है तो टेंशन लेने वाली बात नहीं है कि ये, क्योंकि ये जो कॉइन है बहुत अच्छा खासा आपको प्रॉफिट दे सकता है। और डॉज कॉइन की मैं बात करता हूँ तो देखिए डॉज कॉइन बीच बीच में ऊपर छलांग लग रहा है बिकॉज ऑफ एलन मस्क, और वी नेवर नो कि अब कब वापस से वो नीचे आ जाए। तो मैं आप लोग को एक ही बार मैंने आपको डॉज कॉइन के बारे में बताया था कि हाँ इसको बाय करो, लेकिन अब मैं बार बार नहीं दूंगा क्योंकि ये जो खेल हो गया ना ये पंप एंड डंप का थ्रू एलन मस्क, वो रिस्की हो गया। तो मैं अब रिस्की वाली चीज़ नहीं देना चाहता हूँ, ठीक है। तो ये अब आपके मूड के ऊपर है कि आपको ट्वीट देख के उसके अंदर एंट्री लेनी है निकलनी है, वो आपके ऊपर है, ठीक है। दूसरी, दूसरा क्वेश्चन हम लेते हैं, डॉग के बारे में पूछा है पटेल हार्दिक ने। तो फटाफट हम डॉग यहाँ पे ओपन करते हैं। तो डॉग की अगर मैं बात करूँ तो डॉग जो है वो काफ़ी अच्छा खासा एक बॉटम पे पड़ा है और बीच में मेरे ख्याल से मुझे यहाँ पे एक थोड़ा सा एक डाउन ट्रेंड का इशारा मिला था, लेकिन वहाँ पे नहीं गया, वापस उसका अच्छा खासा सपोर्ट मिल गया। और अभी तक मेरे पास यहाँ पे एक बुलिश सिनेरियो है और जो बुलिश मीटर बता रहा है वो भी अच्छा खासा बता रहा है। और इसकी जो प्राइस राइट नाउ चल रही है सेवेंटी एट के आसपास चल रही है। मैं इसको नाइन्टी सिक्स के ऊपर देख रहा हूँ, ओके। और नाइन्टी सिक्स को अगर ऊपर ये तोड़ देता है तो अच्छा खासा इसका प्राइस ऊपर जा सकता है। तो डॉग अच्छा कॉइन है और एक सही लेवल पे है और थोड़ा सा और अगर नीचे आता है, ओके, सेवेंटी फाइव या सेवेंटी के आसपास आता है तो ये कॉइन को लेना बनता है क्योंकि ऑलरेडी बहुत बॉटम पे चल रहा है, ओके। नेक्स्ट जो कॉइन है वो बहुत सारे लोग इसके बारे में पूछ रहे हैं, इंजन कॉइन के बारे में। और सुबह मेरे से एक जन ने पूछा था इंजन कॉइन के बारे में बताइए कि क्या है। देखिए इंजन कॉइन के बारे में बताता हूँ कि एज पर तो जो चार्ट है मेरे पास, मैं वन डे का चार्ट पकड़ रहा हूँ और बाइंग का सिग्नल आप देख सकते हो एकदम करेक्ट यहाँ पे मिला था, अच्छा खासा प्राइस ऊपर गया। और राइट नाउ जो ट्रेंड है इसका नीचे की तरफ है और जो बॉलिंगर बैंड है वो भी मिड के नीचे आ चुका है, ओके। तो मेरे हिसाब से यहाँ पे थोड़ा सा बेरिश मोड है, बेरिश इंडिकेटर बता रहा है, वो भी सिक्सटी सेवन परसेंट का बेरिश प्रेशर है और करंट प्राइस चल रही है वन ज़ीरो टू के आसपास चल रही है। और मेरे हिसाब से अगर ये नीचे आता है तो हंड्रेड मूविंग एवरेज का भी अगर हम पकड़ते हैं कि बाय द डिप का सपोर्ट हो तो एट ट्वेंटी सिक्स के आसपास ये नीचे आ सकता है। और अगर वहाँ से ये बाउंस बैक करता है तो अगेन आप इसके अंदर एंट्री ले सकते हैं। अगर एट ट्वेंटी सिक्स को भी तोड़ के नीचे आता है और सपोज कीजिए हंड्रेड सात सौ अस्सी के नीचे भी अगर ये आता है तो थोड़ा सा एक डाउन ट्रेंड होगा, तो हमें फिर वेट करना पड़ेगा एक अप ट्रेंड के लिए, ओके। तो राइट नाउ यहाँ पे थोड़ा सा बेरिश मोड है for Enjin coin. Next तरुण खरी जी पूछ रहे हैं इथेरियम के बारे में पूछ रहे हैं, इथेरियम के बारे में मैंने ऑलरेडी बता दिया है, एक्सआरपी के बारे में पूछ रहे हैं तो एक्सआरपी जो है अच्छा खासा कॉइन है, इसको नकार नहीं सकते हैं क्योंकि एक्सआरपी की जो सारी नेगेटिव चीज़ है अब वो हवा गुल हो चुकी है और लोग इसको पॉजिटिव तरीके से देख रहे हैं। और कुछ एक दो और पॉजिटिव न्यूज़ है एक्सआरपी को लेकर, वो अभी मेरे माइंड के अंदर नहीं है, आ, लेकिन अच्छी खासी न्यूज़ है, कुछ टाई अप है, कुछ उसके यूसेज हैं पेमेंट सिस्टम के अंदर, रिपल का कुछ यूज़ हो रहा है tie up for payment system, exactly मेरे दिमाग में नहीं है बट अच्छी न्यूज़ है। तो एक्सआरपी जो राइट नाउ 44 के आसपास चल रहा है, तो यहाँ पे इसकी जो प्राइस है लगभग 0.44 के आसपास चल रहा है एक्सआरपी की। और एक्सआरपी का मैंने आप लोगों को पहले भी कहा था कि ये अगर यहाँ से एक बाउंस बैक लेगा, क्योंकि ज़्यादा लड़खड़ा नहीं रहा है और इसने जो सपोर्ट बनाया है मेरे हिसाब से 42 के आसपास इसने सपोर्ट बनाया है। और मैं इसको आगे का जो एक लेवल देख रहा हूँ वो नाइन टू वो 92 सेंट के आसपास देख रहा हूँ मैं एक्सआरपी को, ठीक है। तो मेरे हिसाब से एक्सआरपी में पॉजिटिव रहना है। और अगर आप ये एक मिड रेंज में बाय करना चाहते हैं, क्योंकि पॉइंट थर्टी फाइव और फोर्टी से ऊपर चल रहा है, तो हो सकता है कि अगर प्राइस नीचे आया तो आपको कुछ दिन तक इसको होल्ड करना पड़ेगा। तो अगर होल्ड करने की क्षमता है आपके अंदर, then only you should go at this level, या थोड़ा सा और नीचे इंतजार कर सकते हैं। पर यह भी हो सकता है कि यहाँ से अगर ज़्यादा प्रेशर मिलेगा, क्योंकि जो कैंडल्स की जो विक बन रही है, नीचे वाली जो विक है लंबी हो रही है, यानी कि जब प्राइस नीचे आता है तो प्रेशर से प्राइस ऊपर लेके जा रहा है, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। और तीनों जो कैंडल हैं, मैं यहाँ पे डेली चार्ट देख रहा हूँ, तो तीनों जो कैंडल हैं वो एक साइज़ के बन रहे हैं, ओके। तो जब एज पर द पैटर्न्स तीनों कैंडल एक समान होते हैं तो अच्छा खासा हम प्राइस ऊपर की तरफ देख सकते हैं। तो एक्सआरपी मेरे हिसाब से मैं पॉजिटिव हूँ और ये आगे तक जाएगा, देर सवर 92 सेंट के आसपास जाएगा एक्सआरपी, ओके। घनश्याम पांडे पूछ रहे हैं डॉग का मैंने बता दिया है, डॉज कॉइन का, और लिंक और डॉट की बात होती है। चलो लिंक और डॉट देख लेते हैं फटाफट। तो लिंक का आप जैसे देख सकते हैं कि डेली चार्ट पे हमको मंथ 2021 स्टार्ट होते ही यहाँ पे बुलिश सिग्नल मिला था, फटाफट प्राइस ऊपर की तरफ जा रहा है और right now again bullish pressure है। और ये जो है बीच की जो बैंड है ग्रीन वाली, वो वहाँ से इसको बाउंस बैक दे रहा है। जब भी वहाँ पे हिट हुआ है, कितना परसेंटेज ये ऊपर गया है, लमसम कह सकते हैं अठारह परसेंट ऊपर गया है। तो लिंक की जो करंट प्राइस है 24 के आसपास है और इसको जो ऊपर का एक रेजिस्टेंस है मैं 28 के आसपास लिंक को देखता हूँ, ओके। तो थोड़ा सा आप इस पर सोच समझ के ट्रेड करना, अगर इसको होल्ड नहीं कर सकते हो तो आप एक स्टॉप लॉस पकड़ सकते हैं, 23 के आसपास पकड़ सकते हैं, ठीक है। बट लिंक जो है अच्छा कॉइन है, अच्छी खासी एक रैली दे सकता है क्योंकि यहाँ से इसको एक बाउंस बैक मिल रहा है। मेरा जो टारगेट है that will be around 28। अब हम बात करते हैं डॉट की बात करते हैं। मैं ज़्यादा डीप में नहीं जा रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि बहुत लंबा हो जाएगा वीडियो, तो ऊपर ऊपर से आप लोग को बता दे रहा हूँ, ओके। डॉट जो है ज़बरदस्त इसने परफॉर्मेंस दी है और पोल्का डॉट जो है सबसे बढ़िया कॉइन है मेरे हिसाब से, और इसको कहा जाता है it is the Ethereum killer, okay. और 370% की ऑलरेडी इसने चढ़ाई कर ली है।
2021 के अंदर। ओके, अब इतनी ज़्यादा जब चढ़ाई कर लेता तो एक अंदर डर भी रहता है कि यार 370 का तो प्रॉफिट इसने दे दिया, अब और कितना देगा। ओके, तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। और यहाँ पे मुझे बुलिश प्रेशर है, मुझे सेल का सिग्नल अभी तक नहीं मिला है। बाउंस बैक का जो सिग्नल मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ मैं राइट नाउ ये 20 पे आसपास चल रहा है। और सपोज कीजिए अगर ये 18 पे हिट होता है, ओके, 18 या 18, साढ़े अठारह पे हिट होता है और उसके बाद वापस से अगर ये 19 टच करता है तो आप वहाँ से इसको लॉन्ग कर लेना। ओके, ये मैं बता रहा हूँ। और इसका जो मैं आगे टारगेट पकड़ रहा हूँ वो बाईस डॉलर का टारगेट यहाँ पे पकड़ रहा हूँ पोल्का डॉट के अंदर, ठीक है। क्योंकि देखिए रैली इतनी लंबी हो चुकी है तो मैं एक लंबा टारगेट नहीं पकड़ सकता हूँ क्योंकि ऑलरेडी 370 हो चुका है। तो समझ गए क्या सिनेरियो है, पहले नीचे आने दीजिए, साढ़े अठारह तक आता है, वेट कीजिए, फिर 19 को जब टच करता है बाउंस बैक लेता है, then you are good to go for a long for a target of 22। Okay, then Bruce perfect पूछ रहे हैं, एक्सआरपी का ऑलरेडी मैंने बता दिया है। एल्गो का पूछ रहे हैं, फटाफट एल्गो का देख लेते हैं। मैं कोशिश कर रहा हूँ सबका यहाँ पे कवर करूँ, पर अगर किसी भाई का अगर मिस हो जाए तो, तो नथिंग टू वरी, क्योंकि मैं कल भी इसको कवर कर लूँगा। ओके, एल्गो बहुत बढ़िया चल रहा है, बहुत बढ़िया चल रहा है, एकदम टॉप पे चल रहा है। और करंट प्राइस है इसकी पॉइंट एटी वन के आसपास चल रहा है। और फाइनल जो मेरे पास जो है कॉल, इसका सिग्नल जो है पॉइंट नाइन्टी थ्री के आसपास मैं देख रहा हूँ। और फिलहाल मेरी बात करेंगे तो मैं अब इसके अंदर हाथ नहीं डालना चाहूँगा क्योंकि अच्छी खासी ऑलरेडी रैली है और ये थोड़ा बहुत रेस्ट लेगा। रेस्ट कहाँ तक ले सकता है, 21 मूविंग एवरेज के आसपास, यानी कि पॉइंट सिक्सटी एट के आसपास इसका हम इंतज़ार करेंगे। अगर मार्केट पे कुछ उलटफेर होता है तो प्राइस नीचे आएगी, that is the best chance to grab these alt coins, ठीक है। <clears throat> ज़रूरत नहीं है कि एकदम तेज ऊपर की जब रैली आ रही है उसी के अंदर हमें कूदना है। आप इंतज़ार करो, रैली छूट गई तो छूट गई, फिर इंतज़ार करो कि बस वापस स्टैंड पे आए, फिर आप उसके अंदर बैठो। ओके, तभी मज़ा आएगा ट्रेडिंग करने का। और दिस इज़, और यही एक सही तरीका है। ओके, तो मैं यहाँ पे वेट बोलूँगा आपको कि वेट करिए, क्योंकि यहाँ पे चार्ट पे देख सकते हैं जब भी प्राइस ऊपर आ रहा है, ये ग्रीन बैंड को टच करता है, ऊपर आता है, टच करता है, ऊपर आता है। We have to wait for the touch near about point sixty eight या पॉइंट सेवन का, ठीक है। वीडियो पसंद आ रही है और जो मैं बता रहा हूँ कहीं ना कहीं आपको मदद कर रही है तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक ठोक दीजिए। आप लाइक करेंगे तो मुझे लगेगा कि आपको चीज़ें पसंद आ रही है, then only I am going to put more work on this, ठीक है। टोमो, टोमो कॉल मैंने दिया था भाई, गजब का इसने चल गया, गजब का चल गया। आप लोग को कहा था मैंने टोमो के अंदर कि भाई होल्ड करना है एक या दो हफ्ते। ओके, अब देखो इसने क्या ज़बरदस्त प्रॉफिट दिया है। हम लोग यहाँ पे थे मेरे ख्याल से 1.23 के आसपास समथिंग हम लोग यहाँ पे थे। ओके, और इसको हमने अगर होल्ड किया है तो लमसम 50 से 60% का इसने ऑलरेडी प्रॉफिट दे दिया है। और यहाँ पे उसको रिजेक्शन मिल रहा है, रिजेक्शन मिल रहा है, रिजेक्शन मिल रहा है। और अब मैं इसके अंदर आपको एंट्री नहीं बोलूँगा क्योंकि बहुत ऊपर हो चुका है, इसको थोड़ा सा नीचे आने दीजिए, ठीक है। अच्छा खासा इसके अंदर हमें अब प्रॉफिट मिल गया है। मून मोहसिन पूछ रहे हैं आईसीएक्स का और एफईटी बचा है, तो आईसीएक्स हम ओपन कर लेते हैं। ओके ओके फटाफट बताऊंगा। आईसीएक्स है डाउन ट्रेंड के अंदर है, प्राइस नीचे आ सकता है अराउंड वन सेवन सेवन टू के आसपास आ सकता है। अगर आप इसको शॉर्ट कर रहे हैं तो you should go for a stop loss of around twenty nine thirty three दिया है, लेकिन मैं और उस पास में आपको एक स्टॉप लॉस दूंगा जो प्रीवियस जो एक रेजिस्टेंस है नियर अबाउट 2560 का मैं स्टॉप लॉस दूंगा अगर आप में से कोई से शॉर्ट सेलिंग करना चाहता है। बट मैं रिकमेंड नहीं करूंगा कि एक जो ऊपर का जो बुल ट्रेंड होता है तो उसके अंदर you should go for a buyer side, ठीक है। तो नीचे आ रहा है अभी, इसके अंदर आप एंट्री मत लो, प्राइस नीचे आ सकता है। ओके, देन देन और कौन बचा है, P H B, P H B का दो जनों ने पूछा है। ओके, तो पी एच बी हम यहाँ पे देखते हैं क्या है। रेड पल्स का भी एक ज़माना था यार, बहुत ज़बरदस्त इसने प्रॉफिट दिया है, ठीक है। मतलब कह सकते हैं कि पिछले साल की बात करें, 2018 की 19 की बात करें, ज़बरदस्त ने दिया है। और बहुत अच्छा आप लोग ने रिक्वेस्ट डाला है जिसने भी डाला है। और बॉटम पे है, अच्छा खासा यहाँ से बाय कॉल है और इसने हाल ही अच्छा सा 18 के आसपास मारा है और राइट नाउ 21 के आसपास इसे एक बाउंस बैक मिल सकता है। और मैं आपको कहूँगा कि अगर राइट नाउ चल रहा है ये 13 के आसपास चल रहा है और 12 का आप यहाँ पे एंट्री ले सकते हैं और for a target of 20, ठीक है। अच्छा खासा आप ये प्राइस मेरे को लगता है कि रेड पल्स जो है वो उछाल मारेगा। ओके, तो इसके ऊपर आप नज़र रखना। Okay, P H B. Prince Kumar पूछते हैं कि सर अभी मार्केट डाउन ट्रेंड में है या रिटेस्ट हो रहा है। देखिए, जब एक पीक पे पहुंचता है तो उस समय दो तरह के पार्टीज होते हैं। एक ये सोचते हैं कि जब ये ब्रेक हो या ऊपर हो, दूसरी पार्टी ये होती है कि थोड़ा डर में रहते हैं कि अगर ब्रेक नहीं हुआ तो क्या करना है। तो बहुत सारे लोग एक वेट करते हैं लेवल का कि जब तक वो लेवल क्लियर नहीं होगा हम एंट्री नहीं लेंगे। तो मैं मैंने बीटीसी का सिनेरियो पूरा आप लोगों को पहले बता दिया, तो आप जस्ट एक गो थ्रू कर लेना और वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने बताया हुआ है इसके बारे में। ओके, एकांश पूछ रहे हैं पीएचबी के बारे में, वो मैंने ऑलरेडी बता दिया आप लोग को। ओके, पुंडी एक्स, विशाल शाह, पुंडी एक्स अपने ज़माने का बहुत बढ़िया कॉइन है। हर ज़माने पे पुंडी एक्स पुंडी एक्स होता था उस समय। पुंडी एक्स मैं आप लोग को रिकमेंड नहीं करूँगा यार, क्योंकि सेम प्राइस उस पर बहुत अच्छे अच्छे कॉइन ऑलरेडी हैं यार। ओके, और इसकी जो प्राइस मैं अभी देख रहा हूँ दो सतोशी के आसपास है यार, बढ़ेगा तो आपको मिल सकता है, बट पिछले इतना अच्छा एक बुल ट्रेंड है ये, फिर भी इसके अंदर हमने कुछ उछाल इसके अंदर देखी नहीं है। मतलब कह सकते हैं कि 2020 मार्च से बात करते हैं 2021, मोस्ट ऑफ द टाइम ये एक सतोशी या दो सतोशी पे रहा है। तो ये तो मैं आपको रिकमेंड नहीं करूँगा, वी नेवर नो इसके अंदर कुछ चमत्कार हो जाए, ऊपर चले जाए, but I won't recommend this coin. Sushi के बारे में पूछते हैं, शिव मिलन सिंह पूछ रहे हैं सुशी के बारे में बताइए, फटाफट देखते हैं सुशी क्या बता रहा है हमें। सुशी ने भी बहुत अच्छा खासा ज़बरदस्त दिया है, एस आर एम ने बहुत अच्छा दिया है, एस एन एक्स ने भी बहुत अच्छा खासा दिया है, सिंथेटिक्स ने। और सुशी ओपन करके देखते हैं क्या है। सुशी के अंदर अभी बेरिश मोड के अंदर है और आप वेट करना 321 के नीचे आने का। ओके, आ, उसके बाद हम एंट्री लेंगे। फिलहाल अभी यहाँ पे मुझे कुछ बाय सिग्नल नहीं है क्योंकि रेड बैंड भी है, बॉलिंगर बैंड नीचे की तरफ दिखा रहा है और हम बाय तब करते हैं जब नीचे वाले बैंड को प्राइस ब्रेक करके फिर बैंड के अंदर वापस आए, तभी वो कुछ चीज़ यहाँ पे हुआ नहीं है। तो हम उम्मीद कर सकते हैं कि एक बार प्राइस थोड़ा सा नीचे आएगा, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे बाय की जो सीक्वेंस है लंबी चली है तो सेल का भी जो है वो थोड़ा बहुत लंबा चलेगा, तो थोड़ा सा इंतज़ार कीजिए अगर आपको सुशी के अंदर एंट्री लेनी है तो। ओके, कार्डानो का कार्डानो का चेक कर लेते हैं फटाफट क्या है। ओके, कार्डानो का बहुत अच्छा चार्ट है यहाँ पे, फोर आवर्स का चार्ट है, अच्छी खासी इसने रैली दी, बहुत अच्छा खासा गया है। और फिबोनाची के फिबोनाची रिट्रेसमेंट हम यहाँ पे लगाते हैं तो 50 जो है वहाँ पे इसको एक रेजिस्टेंस मिल रहा है, उसको ब्रेक नहीं कर पा रहा है और उसके नीचे जो है 61.8 है। अभी सिनेरियो क्या बनता है, 38.2 जो होता है वो दूसरा गोल्डन रेशियो होता है। तो अगर 1784 को ये ब्रेक करता है तो, तो कार्डानो जो है वो 1980 के आसपास ट्राई कर सकता है। और अगर यहाँ से फेल होता है, यानी कि अगर मैं इसका 50% पकड़ूँ, अगर 1680 के नीचे अगर ये आता है तो बहुत ज़्यादा चांसेस हैं 61.8 को ये टेस्ट करेगा, दैट इज़ 1587। और 61.8 को अगर ये ब्रेक करेगा तो गोल्डन रेशियो होता है, ब्रेक करेगा तो अच्छा खासा प्राइस नीचे जा सकता है। तो we will see it back near about 1308। तो ये मैंने आपको सिनेरियो समझा दिया है, इसी हिसाब से आपको ट्रेड करना है। और अभी अभी कुछ नहीं करना है, लॉन्ग कब करना है फिफ्टी को जब ब्रेक करेगा तो, और शॉर्ट कब करना है 1680 के नीचे आएगा तब करना है, ठीक है। अच्छी खासी ऑलरेडी रैली दे दी है यार कार्डानो ने। ओके, अभी हम देखो जो भी ऑल्ट कॉइन्स के बारे में बात कर रहे हैं ना, most of the alt coins 100-200% already मार चुके हैं। ओके, मतलब कि हर एक जो ऑल्ट कॉइन है वो कह सकते हैं कि एकदम पहाड़ चट्टान के एकदम ऊपर में खड़ा है। ओके, और अब हम वहाँ से ये पूछ रहे हैं कि क्या यहाँ से जो इमारत है, चट्टान है, और ऊपर जा सकती है कि नहीं जा सकती है। We are already on the top. Okay, तो थोड़ा सा ये समझ लो कि मामला थोड़ा सा रिस्की भी हो सकता है। जब भी आप किसी ऑल्ट कॉइन्स के अंदर ट्रेड कर रहे हैं जहां आपको लगता है कि बीटीसी में कुछ खतरा हो रहा है या इथेरियम थोड़ा नीचे लुढ़क रहा है, फटाफट ऑल्ट कॉइन से निकल जाओ। ओके, ये हमेशा से याद रखो। ओके, क्योंकि बीटीसी गिरेगा, बीटीसी चढ़ेगा, इथेरियम चढ़ेगा, तो जो ऑल्ट्स हैं उनके ऊपर प्रहार होने वाला है। Okay, then SXP, SXP और आवे देख लेते हैं फटाफट, क्या लग रहा है तुमको
नहीं, जल्दी चलो।
चार्ट, चार्ट पे देख के क्या लग रहा है जल्दी बताओ।
हम्म,
यहाँ पे नीचे आ रहा है, कहाँ पे बाई करेंगे? ओके, एस एक्स पी चल रहा है अपना दो डॉलर के आसपास चल रहा है और इसका वेट कीजिए, रेड कैंडल बना हुआ है, बुलिश प्रेशर है, लेकिन वापस से कहूँगा जो बाउंस बैक लेवल है, हर जो चार्ट होता है उसके अंदर क्या होता है कि अलग अलग जगह बाउंस बैक होता है। इसके अंदर कहाँ पे बाउंस बैक हो रहा है देखो, चार्ट है ना, नॉर्मली कहाँ होता है, ग्रीन वाले अपर बैंड पे होता है, कभी कभी जो होता है नीचे बैंड पे होता है। तो, तो एस एक्स पी चार्ट के अंदर क्या है, जो बैंड है ग्रीन वाला उसके नीचे वाले हिस्से पे बाउंस बैक ले रहा है। तो हमें यहाँ पे क्या पकड़ना है, अगर एंट्री लेनी है तो नियर अबाउट 1.82 के आसपास, ठीक है। तो यहाँ पे हम एंट्री लेंगे। चलो तो इसके ऊपर आप नज़र रखिए 1.82 उसके नीचे आएगा, then only you should go for a long in S X P. या यहाँ से थोड़ा सा अभी मुझे अगर सेल का सिग्नल मिला तो मैं आपको दे दूंगा, क्योंकि जो रैली है वो 25 जनवरी से अच्छी खासी यहाँ पे रैली चल रही है। ओके, नेक्स्ट और कौन सा पूछा था आप लोग ने एस एक्स पी के साथ, आवे का। ओके, तो यहाँ पे थोड़ा सा डिसेंडिंग ट्रायंगल का सिनेरियो है और सेल का मिला है, प्राइस नीचे नीचे सारे टारगेट्स ऑलरेडी कंप्लीट हो गए हैं और यहाँ से हम वेट कर रहे हैं एक बाय सिग्नल का। ठीक है, तो मेरे हिसाब से जो बैंड की जो विड्थ है ओके 0.509 चल रहा है, बुलिश प्रेशर एक कैंडल है। तो मेरे हिसाब से अगर ये जो बैंड को 0.0116 से अगर ऊपर आता है, ओके, एट that time हमको यहाँ पे बाय का सिग्नल मिल जाएगा। ठीक है, क्योंकि प्राइस ऑलरेडी नीचे आया है, थोड़ा सा साइडवेज में चल रहा है, तो आप उसका इंतज़ार करना। ओके, अगर उससे ऊपर आता है then only you should go for a long. अगर सपोज कीजिए प्राइस नीचे आ रहा है और पॉइंट ज़ीरो वन वन के और नीचे आता है, तब आप लॉन्ग मत करना, क्योंकि फिर क्या होगा, जो सपोर्ट टूट जाएगा, प्राइस और नीचे आ सकता है। ओके, तो यावे के बारे में मैंने बता दिया आप लोग को। वो टारगेट इसका कितना जा सकता है, तो टारगेट हम इसका पकड़ सकते हैं 0.013 के आसपास पकड़ सकते हैं जब अगर हम लॉन्ग करेंगे तो। ओके, तो दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करेंगे, ऑलरेडी बहुत लंबी हो चुकी है मेरे ख्याल से वीडियो, और इसका जो सेकंड पार्ट है वो भी मैं कवर कर रहा हूँ बाकी लोग के कॉइन्स के, तो चिंता मत करिए अगर कवर नहीं किया है, क्योंकि बहुत सारे जो कॉइन्स हमने अभी कवर किए हैं वो कॉमन थे आप में से बहुत सारे लोगों के बीच में, तो ऑलरेडी उनका आंसर हो चुका होगा, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने सेम चीज़ पूछा है, एक्सआरपी के बारे में पूछा है, डॉट के बारे में पूछा है, ये सब। तो जो कॉइन नहीं हुआ है वो कोशिश करूँगा रात को वापस से कवर अप करूँ और आप लोगों के साथ मैं उसको वापस से मैं शेयर करूँगा। ठीक है, तो दोस्तों इस वीडियो को यहीं पे मैं वाइंड अप करता हूँ, और वीडियो अगर पसंद आई होगी तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक ठोक देना, ताकि हर संडे को हम द crypto जेड शो करें और आपके जो सवाल हैं, आपकी जो क्वेरीज हैं और जिस चीज़ के बारे में आप एनालिसिस पूछना चाहते हैं उस चीज़ को हम यहाँ पे कवर करेंगे। ठीक है, और बाकी बाहर की कोई बात नहीं, जो काम की बातें हैं, एनालिसिस की बात है, जिसमें हम प्रॉफिट कमा सकते हैं, उसके बारे में लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो वीडियो पसंद आएगी तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कीजिए, बेल आइकन पे ऑल पे, ताकि जो भी इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन हैं वो आप लोग से मिस ना हो। और कोशिश करना अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर वगैरह करने के लिए, व्हाट्सएप पे, टेलीग्राम पे, ट्विटर पे, जहाँ भी आपको मौका मिले। तो दोस्तों अभी तक के लिए बस इतना ही, जल्द मिलेंगे, तब तक के लिए take care and have a great day.